हेलो एवरीवन, यह है learn core Java video series. यह वीडियो सीरीज़ उनके लिए है जो कंप्लीट कोर Java सीखना चाहते हैं। यह इस वीडियो सीरीज़ का वीडियो नंबर 71 है। इस वीडियो में हम Thread Life Cycle और Thread States के बारे में डिस्कस करेंगे। So let us get started now. सबसे पहले Thread Life Cycle हम डिस्कस करें तो Thread Life Cycle को हम कुछ इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं कि जब थ्रेड क्रिएट होता है और जब थ्रेड कंप्लीट हो जाता है, इस ड्यूरेशन को ही हम Thread Life Cycle कहते हैं। थ्रेड के क्रिएट होने से लेकर उसके कंप्लीट होने तक का जो टाइम पीरियड होगा वही Thread Life Cycle होता है। अब यह जो Thread Life Cycle है, यानी यूँ कह सकते हैं कि थ्रेड की जो लाइफ है, तो throughout the thread life cycle जो थ्रेड है वह कुछ स्टेट्स में रहता है। जैसे हम ह्यूमन बीइंग भी जन्म से लेके मृत्यु तक का जो अपना लाइफ स्पैन होता है उसमें डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में रहते हैं। इनिशियली हम बाल्यावस्था में रहते हैं, उसके बाद में युवावस्था में रहते हैं, उसके बाद में प्रौढ़ अवस्था, उसके बाद में वृद्धावस्था। तो जिस तरीके से हम ह्यूमन बीइंग की लाइफ में अलग अलग अवस्थाएं होती है, अलग अलग स्टेट्स होते हैं, उसी तरीके से जब थ्रेड क्रिएट होता है और जब थ्रेड कंप्लीट हो जाता है तो यह जो उसका Life Cycle है, इस Life Cycle में थ्रेड भी डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में रहता है। तो जैसे ही हम थ्रेड क्रिएट करते हैं, सबसे पहले थ्रेड जो है वो न्यू स्टेट में आता है। ओके, थ्रेड क्रिएट किया, या यूं कह सकते हैं थ्रेड का ऑब्जेक्ट हमने क्रिएट किया, तो थ्रेड आ गया न्यू स्टेट में। उसके बाद में जैसा है कि हम जानते हैं कि थ्रेड को हम रेडी टू रन क्यू में भिजवाते हैं स्टार्ट मेथड को कॉल करके। सो जैसे ही थ्रेड को हमने रेडी टू रन क्यू में भिजवाया तो फिर थ्रेड जो है वो रनेबल स्टेट में आ गया। रेडी टू रन क्यू में आ गया मतलब रनेबल स्टेट में आ गया। तो ये दूसरी स्टेट हुई रनेबल स्टेट। रनेबल स्टेट के बाद में जब भी थ्रेड को सीपीयू अलोकेट होता है तो थ्रेड का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा, और जैसे ही थ्रेड का एग्जीक्यूशन स्टार्ट हुआ इसका मतलब थ्रेड जो है वो रनिंग स्टेट में आ गया। ओके, थ्रेड की रन मेथड एग्जीक्यूट हो रही है, थ्रेड एग्जीक्यूट हो रहा है, इसका मतलब थ्रेड जो है वो रनिंग स्टेट में है। और उसके बाद में थ्रेड का एग्जीक्यूशन यदि कंप्लीट हो जाता है, यानी रन मेथड का एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो जाता है, तो थ्रेड जो है वो टर्मिनेट हो गया, तो थ्रेड जो है वह डेड स्टेट में आ गया। तो ये चार मेन स्टेट है। इन चार मेन स्टेट में तो थ्रेड रहेगा ही रहेगा, बट कभी यूं भी हो सकता है कि जब थ्रेड रनिंग स्टेट में है, वो कंप्लीट नहीं हुआ है, वह टर्मिनेट नहीं हुआ है, आप कोई थ्रेड की मेथड को कॉल करके उसको ब्लॉक कर सकते हो, तो वो स्टेट कहलाती है ब्लॉक्ड स्टेट। यानी रनिंग स्टेट से थ्रेड कभी-कभी ब्लॉक्ड स्टेट में भी चला जाता है। अब ब्लॉक्ड स्टेट में कैसे किया जाएगा, तो जैसा यहाँ पे लिखा हुआ है, यदि थ्रेड जो है वो आईओ के लिए वेट करने लग गया तो ब्लॉक्ड स्टेट में चला जाएगा, वो अब एग्जीक्यूट नहीं हो रहा है, वह ब्लॉक्ड स्टेट में जा चुका है। या फिर थ्रेड पे हमने स्लीप मेथड को कॉल कर दिया तो थ्रेड जो है वो ब्लॉक हो चुका है। या फिर थ्रेड को हमने वेट मेथड कॉल करके ब्लॉक कर दिया तो वो ब्लॉक्ड स्टेट में आ गया। तो इस तरीके से रनिंग स्टेट से थ्रेड जो है ब्लॉक्ड स्टेट में भी जा सकता है। अब ब्लॉक्ड स्टेट से थ्रेड वापस रनेबल स्टेट में आता है। ओके, डायरेक्टली रनिंग स्टेट में नहीं जाएगा, रनेबल स्टेट में आएगा। तो जो थ्रेड ब्लॉक्ड है वो फिर रनेबल स्टेट में जाएगा। कैसे जाएगा? यदि थ्रेड मान के चलिए कि वेट मेथड की वजह से वेटिंग स्टेट में है, वेट की वजह से ब्लॉक्ड है, तो जब हम नोटिफाई या नोटिफाई ऑल कॉल करते हैं तो ब्लॉक्ड स्टेट से रनेबल में पहुंच जाता है। या फिर थ्रेड मान के चलिए कि स्लीप मेथड की वजह से ब्लॉक हुआ है, तो जब स्लीप टाइम अप होगा तो वो रनेबल स्टेट में आ जाएगा। या फिर थ्रेड आईओ के लिए ब्लॉक हुआ है तो जब आईओ कंप्लीट होगा तो रनेबल स्टेट में आ जाएगा। और रनेबल स्टेट में आने के बाद में फिर से जब भी उसको सीपीयू एलोकेट होगा वो रनिंग स्टेट में आ जाएगा। कभी-कभी ये भी संभव है कि आप रनिंग स्टेट से रनेबल स्टेट में यदि थ्रेड को भिजवाना चाहते हो तो आप यील्ड मेथड को कॉल कर सकते हो। यील्ड मेथड जो है वह रनिंग थ्रेड को रनेबल स्टेट में भिजवा देता है। ओके, तो ये जो है थ्रेड के डिफरेंट स्टेट्स है जो उसके Life Cycle में रहते हैं। अब हम प्रोग्रामेटिकली देखेंगे कि थ्रेड का new state, runnable state, running state, dead state या ब्लॉक्ड स्टेट कैसे क्या होगा। तो उसके लिए यहाँ पे एक प्रोग्राम हमने बनाया हुआ है। इस प्रोग्राम में हमने एक क्लास बनाया माई रनेबल, जिसने रनेबल इंटरफेस को इम्प्लीमेंट किया हुआ है। अब इसमें रन मेथड में हमने कुछ कोड लिखा हुआ है जो कि एक फॉर लूप है जो जीरो से लेके नाइन तक के नंबर्स को प्रिंट करेगा। एंड, uh, इसी फॉर लूप के अंदर मैंने थ्रेड की स्लीप मेथड को कॉल किया हुआ है, uh, ताकि थ्रेड को हम 500 मिली सेकेंड के लिए ब्लॉक कर सकें। फाइन, तो ये थ्रेड बनाने के लिए हमने कोड लिखा। नेक्स्ट, इस थ्रेड के एग्जीक्यूशन को टेस्ट करने के लिए हमने मेन क्लास क्रिएट किया हुआ है थ्रेड डेमो नाम से। उसमें मेन मेथड डिफाइन किया। मेन मेथड के अंदर हमने सबसे पहले माई रनेबल का ऑब्जेक्ट क्रिएट किया। माई रनेबल का ऑब्जेक्ट बनाने के बाद में हमने थ्रेड का ऑब्जेक्ट बनाया और उसको माई रनेबल का ऑब्जेक्ट पास कर दिया। और उसके बाद में हमने टी वन थ्रेड पे स्टार्ट मेथड को कॉल किया हुआ है। अब इस प्रोग्राम में हम थ्रेड की डिफरेंट स्टेट्स को डिस्कस करें तो यहाँ पे देखिए हमने सबसे पहले थ्रेड का ऑब्जेक्ट बनाने के लिए लिखा हुआ है thread T one equal new thread और उसको रनेबल का ऑब्जेक्ट पास किया। तो जब हम थ्रेड का ऑब्जेक्ट बनाते हैं इसका मतलब थ्रेड हमने क्रिएट कर लिया, और हमने थ्रेड क्रिएट किया हुआ है इसका मतलब थ्रेड जो है वो न्यू स्टेट में आ गया। थ्रेड का ऑब्जेक्ट बनना, थ्रेड क्रिएट करना, या यूं कहें कि थ्रेड जो है वो न्यू स्टेट में आ गया। फिर जैसे ही हम थ्रेड पे स्टार्ट मेथड कॉल करते हैं तो स्टार्ट मेथड जब हम कॉल करते हैं तो थ्रेड जो है वो न्यू स्टेट से रनेबल स्टेट में चला जाता है। तो स्टार्ट मेथड कॉल किया, थ्रेड जो रनेबल स्टेट में आ गया। अब रनेबल स्टेट में आने के बाद में जैसे ही इस थ्रेड को सीपीयू अलोकेट किया जाएगा, इस थ्रेड की जो रन मेथड है वो एग्जीक्यूशन स्टार्ट करेगी। तो जैसे ही रन मेथड का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा, हम कहते हैं कि थ्रेड का एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो गया, यानी थ्रेड जो है वो रनिंग स्टेट में आ गया। तो थ्रेड यहाँ से रनिंग स्टेट में आ गया। अब रन मेथड का एग्जीक्यूशन चलता रहेगा। जैसे हमारे कोड में यदि हम देखेंगे फॉर लूप का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा, फॉर लूप जो है वो एक आई की वैल्यू प्रिंट करेगा और उसके बाद में हमने स्लीप मेथड कॉल कर दिया है। तो जब हम थ्रेड की स्लीप मेथड कॉल करते हैं तो जो स्पेसिफाइड टाइम पीरियड है 500 मिलीसेकेंड हमने स्पेसिफाई किया है, इस टाइम पीरियड के लिए अपना थ्रेड जो है ब्लॉक हो जाएगा। अब वो एग्जीक्यूशन में नहीं है, वो ब्लॉक हो चुका है। तो यहाँ पे आ, ये ब्लॉक्ड स्टेट में आ गया और जैसे ही थ्रेड का एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो जाएगा, रन मेथड का एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो जाएगा, जो थ्रेड जो है वो कंप्लीट हो गया, मतलब वो डेड स्टेट में चला गया। ओके, यदि हम आउटपुट की बात करें तो इस प्रोग्राम का जो आउटपुट है वो जीरो से लेकर नाइन तक के नंबर्स प्रिंट होंगे। सो, इस तरीके से हमने यहाँ पे प्रोग्रामेटिकली देखा कि थ्रेड का न्यू स्टेट कब होता है, रनेबल स्टेट कब होता है, रनिंग स्टेट कब होता है, ब्लॉक्ड स्टेट कब होता है और डेड स्टेट में थ्रेड कब जाता है। Thanks for watching this video.